हेलो फ्रेंग्स आप देख रहे होंगे अवेकन ब्रेंज और अवेकन ब्रेंज की स्क्रीन पे इस वक्त आ चुका है एडवान्स नोटिस यह एडवान्स नोटिस है जमू कश्मीर सभी सेलेक्शन बोर्ड की तरफ से जो ओम और और CBT एक्जाइम लेने वाली है इन्होंने आज क्लियर कर दिया कि हमारा कलेंडर जो है वो सेट हो चुका है JKS भी तयार है OMR और CBT एक्जाइम लेने के लिए तो आप भी तयारी जो है अपनी जोरो शोर से कीजेगा और ताकि आप एक्जाम में आराम से अपियर हो सकें तो यहा यहां पर यह कह रहे हैं कि हमने all such candidates who have applied for the post shown in the next year A are accordingly informed to participate in the OMR based written examination and computer based written examination तो यहां पर आपके लिए जो है exam date हो चुकी है आउट यह है अशोक कुमार, JKS, Controller of Exam, examination, JN के service selection board और आज की date का यह notification है तो चलते हैं अब exam किस किस का होने वाला है तो पहला ही जो exam bulk में होने वाला है 972 post के लिए finance department का account assistant के लिए UT carder का यह होगा सबसे पहला exam 6 March को 2022 और उसके बाद जलशक्ती का junior engineer civil department UT का जो level है इसमें 163 post है 10th और 20th March के बीच में exam होगा उसके बाद home department का है sub inspector की post police के लिए UT level 1200 post है यह भी होगा 10th से 20th March के बीच में उसके बाद forest ecology and environment department के लिए होगा assistant law officer UT level की post है total state UT में एक post है इसका exam भी 20-25 March के बीच में होने वाला है फिर department of law justice and parliamentary affairs में junior legal assistant UT level का 9 post है reader का exam UT level का एक post है junior assistant research UT level का एक post है junior legal assistant doda की post है डोड़ा district की एक post है यह भी 20-25 March के बीच में होगा फिर legal assistant यहां पे आपने देखा होगा legal assistant अनंतरा की एक post है 20-25 March legal assistant UT 15 जो है post है यह भी 20-25 March उसके बाद junior legal assistant UT post है 6 post है total है उसके बाद यह भी 20-25 March के बीच में होगा उसके बाद fisheries department में division कडर कश्मीर 32 post है 20-25 March उसके अलावा यहां पे division जमू की जो है deputy inspector fisheries जमू division 10 post है 20-25 March उसके अलावा inspector fisheries farm manager equivalent UT level की post 6 post है 20-25 March तो maximum paper जो है 20-25 March के होने वाले हैं उसके बाद last week of March 2022 में subject to the vacation of the interim order by the honorable court यहां पर यह एक्जाम जो है कुछ exams के बारे में इनने बताया है यहां पर आप देख सकते हैं इन exams के बारे में बताया है इन exams के बारे में बताया है तो यह चीज़ें भी ध्यान में रखनी होती है होंगी आपको होटी कल्चर में senior होटी कल्चर technician के related jamu division के बारे में यह इन्होंने notify किया हुआ है उसके बाद आप देख सकते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे जो है होटी कल्चर technician grade 4 जम्मू, सामबा, कठुवा, उदुमपुर, रियासी, डोड़ा, किश्टवार, रामबन, राजोरी इनका exam जो है यहां पे भी इनने कहा last week of March subject to the vacation up in dream order by the honorable court इनके exam तब होंगे तो यहां पे आपको यह first week of April में कहा है सब इनस्पेक्टर finance का, finance का सब इनस्पेक्टर, जमूर डिविजन, कश्मीर डिविजन, 48 पोस्ट हैं, 12 पोस्ट हैं, यह first week of April में होगा, उसके बाद finance का inspector जो यह बच्चे त्यारी कर रहे हैं तो मज़े इनके भी हैं कि सबसे last में एक्जाम होने वाला 18 पोस्टों के लिए first week of April तो यह सारा अपडेट था जेके SSB की तरफ से official controller of examination ने आज कलेंडर जारी कर दिया है और सबी बच्चों को हमारी तरफ से अवेकन बेंस की तरफ से all the best और आप इस mega offer के लिए तैयारी कीजिए जो उपर वाले ने आपके सामन कर रहे हैं अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे एंड से जो भी latest वीडियो अपलोड होती है उसको देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर सब्सक्राइब कर दिया है तो इस वीडियो को अगर आपको थेंक यू सो मुच